तो हेलो फ्रेंड्स, आज हम लोग कवर करने वाले हैं कंट्री एंड currency. ठीक है फ्रेंड्स, तो स्टार्ट करते हैं वीडियो, सीधा टॉपिक पे आते हैं हम लोग बिना टाइम वेस्ट किए हुए। इसमें हम लोग देखने वाले हैं कौन सी कंट्री जो न्यूज़ में थी अभी और उसकी currency. ठीक है, जिसमें हमारा first national currency of USA, United States of America, जिसका है डॉलर currency, पता ही होगा आप लोग को। National currency of Russia rouble, R U B L E rouble, ठीक है, याद रखिएगा। National currency of United Kingdom, ठीक है, ये यूएस था, यूएसए था, ये यूनाइटेड किंगडम है, स्कॉटलैंड। ठीक है, दोनों का, स्कॉटलैंड का भी यही है, पाउंड स्टर्लिंग। ओके, नेक्स्ट है हमारा नेशनल करेंसी ऑफ ऑस्ट्रेलिया, क्या है, डॉलर है इसका भी, ऑस्ट्रेलियन डॉलर आप कह सकते हैं। National currency of South Africa, तो ये है R A N D rand. Okay, national currency of New Zealand dollar. National currency of Afghanistan, तो ये अफगानी, अफगानी रुपी, अफगानी कह सकते हैं आप। National currency of Bangladesh taka. National currency of Nepal Nepalese rupee. National currency of China तो you, yuan. National currency of Pakistan तो ये Pakistani rupee. National currency of Saudi Arabia तो रियाल, ये भी याद रखिएगा आप लोग। नेशनल करेंसी ऑफ भूटान तो ये न्यूगुलट्रम, न्यूगुलट्रम। Okay, national currency of Brazil तो ये real. National currency of Cambodia तो ये आएगा हमारा रायल। ओके, थोड़ा मैं फास्टली कवर कर रहा हूँ, ठीक है फ्रेंड्स, आप लोग इसको वीडियो को स्लो करके देख लीजिएगा, ऐसा है तो अगर आपको तो, क्योंकि क्या है हमको बहुत सारा टॉपिक कवर करना है, ठीक है, इस वीडियो में, तो हम लोग थोड़ा फास्ट चलते हैं। नेक्स्ट जो हमारा रहने वाला है नेशनल करेंसी ऑफ इंडोनेशिया, तो ये रुपये है, ठीक है। National currency of Japan yen है, ठीक है। नेशनल करेंसी ऑफ मलेशिया तो ringgit. National currency of Maldives तो ये rufiyaa. National currency of Myanmar, इसका वो, इसका आएगा हमारा कायात, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारा कवर हो रहा है यहाँ पे लगभग अब थर्टी वन I think इसमें इंक्लूडेड है, थर्टी वन कंट्रीज़ के, थर्टी वन या थर्टी फाइव है I think होने वाला है हमारा। नेशनल करेंसी ऑफ पोलैंड का क्या आएगा, zloty. Currency of Hungary forint. Okay, national currency of Iceland krona. National currency of Belgium तो ये यूरो आएगा। Okay, नेशनल currency ऑफ फ्रांस तो हमारा फ्रांस आएगा, फ्रैंक। और नेशनल currency ऑफ जर्मनी, इसका भी यूरो आएगा। नेशनल currency ऑफ इसराइल, ये याद रखिएगा दोस्तों, न्यू सेकेल। ओके, नेक्स्ट है हमारा नेशनल currency ऑफ श्रीलंका, तो Sri Lankan rupees. Okay, national currency of South Korea, तो ये वॉन, ये याद रखिएगा साउथ कोरिया का। currency ऑफ नाइजीरिया, तो नाइजीरियन नायरिया। कतर currency आएगा कतारी रियाल। वियतनाम currency आएगा वियतनामीज डोंग, ये भी क्वेश्चन पूछा गया बहुत बार वियतनाम का। नेक्स्ट है हमारा गायनिया currency, इसका है Central African C F A France franc. Cuba currency तो कुबान पीसो, ये भी याद रखिएगा। Bahrain currency Bahraini dinar. Okay, Egypt currency Egyptian pound. ठीक है, ये हमारा यहाँ पे ये टॉपिक कवर होता है। नेक्स्ट हम लोग देखते हैं स्कीम एंड कमिटीज़, जो भी गवर्नमेंट स्कीम्स आई है हमारे कंट्री में, उसके बारे में हम लोग कवर करते हैं। तो हमारा पहला जो है आईटी मिनिस्टर राजीव चंद्रशेखर ने लॉन्च किया ग्रीवियंस अपीलेट कमेटी को, जीएसी को। ठीक, कमेटी का नाम याद रखिए और किसने लॉन्च किया है वो याद रखिए। ठीक है, ये इंपॉर्टेंट है, क्वेश्चन यही बनता है कि किसने लॉन्च किया है और क्या कौन किया, किसने क्या लॉन्च किया है। ठीक है, फुल फॉर्म याद रखिएगा, जीएसी क्या होता है, ज़्यादा डिटेल में देखने की ज़रूरत नहीं है। ठीक है, बट आपको खाली नाम याद होना चाहिए। नेक्स्ट है हमारा गवर्नमेंट ई मार्केट प्लेस यानी कि GeM held a celebration to celebrate Swayat, a program to support startup women and youth advantage through e-transaction on GeM, which has been a major success. तो ये गवर्नमेंट ई ई मार्केट प्लेस का सेलिब्रेशन किया रिसेंट मंथ में। स्वायत्त प्रोग्राम का नाम था स्वायत्त। तो स्वायत्त का क्वेश्चन आपको बन सकता है कि जो स्वायत्त प्रोग्राम था वो किसके लिए था, तो ये इसके लिए था कि स्टार्टअप के लिए था, वुमेंस के स्टार्टअप के लिए, यूथ एडवांटेज के लिए। ठीक है, तो ये स्वात आप याद रखिएगा, S W A Y A T Swayat programme इसके लिए किया गया था। ठीक है, नेक्स्ट जो हमारा है, yes, research education and training outreach, full form याद रखिएगा रीच आउट का, ये स्कीम का फुल फॉर्म याद रखिएगा। ये program is launch by the Indian government to promote research education and training in the country by Indian Ministry of Earth Science. ठीक है, ये रिसर्च एजुकेशन एंड ट्रेनिंग को हमारी कंट्री में प्रमोट करने के लिए ये स्कीम लॉन्च किया गया था और इसको सबसे पहले ये लॉन्च किया था Indian Ministry of Earth Science ने। ठीक है, गवर्नमेंट ने तो किया था, बट गवर्नमेंट में कौन से मिनिस्टर ने किया था, Indian Ministry of Earth Science ने सबसे पहले किया था स्कीम को लॉन्च। ठीक है, Prime Minister Narendra Modi has announced an extension of the subsidy of rupees two hundred पर LPG cylinder under Pradhan Mantri Ujjwala Yojana for one year, ठीक है। इसमें दो सौ रुपये बढ़ा दिया था सब्सिडी इस स्कीम के अंदर। तो स्कीम याद रखिएगा कितने रुपये बढ़ाया था, ये भी क्वेश्चन आता है, ठीक है। और किसने बढ़ाया था वो तो आपको आइडिया होगा, कोई दिक्कत नहीं, लेकिन कौन से स्कीम में ये हुआ था, तो प्रधानमंत्री उज्ज्वल उज्ज्वला योजना के तहत दो सौ रुपये पर एलपीजी सिलेंडर का सब्सिडी बढ़ाया गया था, एक्सटेंशन किया गया था, ठीक है। सेंट्रल गवर्नमेंट ने लॉन्च किया एक नेशनल रेबीज़ कंट्रोल प्रोग्राम, जिसको शॉर्ट फॉर्म में एनआरसीपी बोलते हैं, जिसको लिए मतलब रेबीज़ के प्रॉब्लम को सॉल्व करने के लिए बनाया था, ठीक है फ्रेंड्स। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। Namami Gange mission two budgetary outlet इसका कितना था, बाईस और rupees twenty two thousand five hundred crore का था टिल टू थाउजेंड ट्वेंटी सिक्स, मतलब बढ़ा दिया गया, including projects for existing liabilities and new projects intervention. मतलब ये कहने का मतलब ये है कि नमामि गंगे मिशन टू जो अभी रिसेंटली लॉन्च हुआ था, मिशन टू वन तो आई थिंक लास्ट ईयर में हुआ था, बट इस साल इतना ही इतना पैसा इसमें इन्वेस्ट करने का प्लान है 2026 तक, ठीक है। तो ये आप लोगों को ये जो वैल्यू है याद रखनी पड़ेगी, twenty two crore twenty two thousand five hundred crore और इसमें इन्वेस्ट किया गया था, ठीक है। बजटरी बजट प्रोपेशन किया गया था नमामि गंगे मिशन, ठीक है। Ministry of tourism under scheme of Swadesh Darshan and national mission और pilgrimage rejuvenation spiritual heritage augmentation drive, Prasad का फुल फॉर्म याद रखिएगा, ठीक है। Identity has identified four pilgrim centres for development, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट इतना नहीं लग रहा है, पर इसका मैंने इसलिए मेंशन किया कि इसका फुल फॉर्म आ सकता है, ठीक है। नेक्स्ट जो हमारा है, cabinet approve the vibrant village programme to ensure comprehensive development of villages, ठीक है। विलेज के डेवलपमेंट के लिए प्रोग्राम बनाया गया है, कहाँ पे, along the northern border areas of total financial allocation of rupees four forty eight hundred crore. इसमें भी वही है, रुपीज़ याद रखिए कितना इन्वेस्ट हुआ और स्कीम का नाम क्या है, vibrant villages programme, okay. Government said it has set up a committee to monitor the impact of rise in temperature on the wheat crop, ठीक है। एक कमेटी बैठाई गई है कि जो मतलब जो वीट का अपना क्रॉप है हमारा, मतलब गेहूं का, उसमें टेम्परेचर का इम्पैक्ट कितना पड़ रहा है, राइज कैसे हो रहा है, वो इम्पैक्ट करने के लिए कमेटी बनाई गई है, ठीक है। और ये कमेटी बनाई किसने, तो ये है नेशनल क्रॉप फोरकास्ट सेंटर ने, इसका फुल फॉर्म याद रखिएगा, ठीक है।
तो ये न्यूज़ में वीट के बारे में आप लोग को तो देख लीजिएगा, वीट कौन सा है, रबी क्रॉप उसके बारे में देख लीजिएगा, रबी क्रॉप, फिर वो खरीफ क्रॉप, ठीक है। ये स्टैटिक का पार्ट इसमें से निकलता है। दूसरा, cabinet secretary Rajiv Gauba will head a top panel comprising a senior official from the Prime Minister office, seven secretaries among others to monitor the implementation of government ambitious mission Karmayogi, ठीक है। कर्मयोगी जो मिशन लॉन्च किया था मोदी जी ने, उसमें काम क्या हो रहा है उसके लिए कैबिनेट मिनिस्ट्री ने राजीव गौबा एक पैनल बनाया गया है गवर्नमेंट के थ्रू, मोदी जी के थ्रू। उस पैनल के एक cabinet secretary Rajiv Gauba head बनाए गए, ठीक है, ये देखने के लिए कि वो स्कीम काम कैसा हो रहा है उसमें, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना, ये आप लोगों को बहुत लोगों को पता होगा, जिसके चार साल ख़त्म हो गए चौबीस फरवरी को। प्रधानमंत्री किसान सम्मान निधि योजना और या पीएम किसान योजना कह लें आप लोग, ये पीएम जी ने, हमारे नरेंद्र मोदी जी ने लॉन्च किया था। कब लॉन्च किया था? जैसे आज चौबीस फरवरी, मतलब चौबीस फरवरी को इसके चार साल हुए थे, तो आप चार साल कम कर दीजिए, यानी कि दो हज़ार उन्नीस चौबीस फरवरी को लॉन्च हुआ था, ठीक है। इसमें आपको पता ही होगा कि टू थाउजेंड रुपीज़ मिलता है फार्मर को पर थ्री मंथ में, ठीक है। नेक्स्ट है हमारा India has joined a global initiative startup by the US and UAE to boost funding and assistance for the development of climate smart agriculture and food system. The two countries together launched the Agriculture Innovation Mission for Climate in November 21. मतलब इसमें इम्पोर्टेंट चीज़ क्या है कि इंडिया ने इस कब ज्वाइन किया वो आपको देखना। तो इंडिया ने, मतलब क्वेश्चन ऐसा आ सकता है कि यूएसए और यूएई को कौन सी कंट्री ने ज्वाइन किया है इस प्रोग्राम में, ठीक है। ए एम फॉर सी, ठीक है, ये फुल फॉर्म याद रखिएगा, agriculture innovation mission for climate. इसके अंदर या तो ऐसा क्वेश्चन आ सकता है कि इंडिया के साथ और कंट्री इसमें पार्टिसिपेट किया है, मतलब कौन से इसमें मेंबर्स है, तो यूएस और यूएई, ठीक है, ये दोनों याद रखिएगा। नेक्स्ट है हमारा दीनदयाल अंत्योदय अंत्योदय योजना, नेशनल रूरल लाइवलीहुड मिशन, ठीक है, फुल फॉर्म इंपॉर्टेंट है। Has launch the Prajwala Challenge. Prajwala Challenge has been launched to invite ideas, solutions, and actions that can transform rural development. ठीक है, गाँव ग्रामीण इलाके को, ग्रामीण एरिया को थोड़ा डेवलप करने के लिए ये प्रज्वला चैलेंज किया गया था, ठीक है, बनाया गया था। नेक्स्ट है हमारा Second phase of sari festival यानी Virasat, seven celebrating seventy five handwoven saris of India, जो कि स्टार्ट होगा थ्री और सेवन, थ्री से लेकर सेवनटीन January तक होगा। कहाँ होगा वो इम्पोर्टेंट है, हैंडलूम हट जनपद न्यू दिल्ली में। Okay, union cabinet approve initial total outlay of nineteen thousand seven hundred forty four crore for national green hydrogen mission. ये बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों, ग्रीन हाइड्रोजन के बारे में न्यूज़ बहुत चल रहा है आजकल एक दो सालों से, क्योंकि ग्रीन हाइड्रोजन को एज अ फ्यूल भी यूज़ करने का प्लानिंग चल रहा है गवर्नमेंट का। तो ये न्यूज़ बहुत ही, इसके वजह से ये न्यूज़ बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपको याद क्या रखना है, ये कितना करोड़ इन्वेस्ट हुआ है इस पर और किस मिशन में, नेशनल ग्रीन हाइड्रोजन मिशन में। ओके, ठीक है। Ministry of home affairs in India has established a high powered committee HPC to address issues related to the protection of Ladakh's culture, language, land and employment opportunities. A 17-member committee has constituted the chairmanship of Minister of State for Home Affairs Nityanand Rai. ठीक है, ये मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स है जिसने मतलब एस्टेब्लिश किया है कमेटी को, हाई पावर्ड कमेटी को। मतलब इस कमेटी को इसलिए बनाया गया है कि जो लद्दाख के कल्चर लैंग्वेज के लेकर ही जो इशू होता है उसको प्रोटेक्शन देने के लिए बनाया गया ये कमेटी, ठीक है। इसमें सेवनटीन मेंबर्स कमेटी, इसमें सेवनटीन लोगों का ग्रुप बनाया गया है, ठीक है, जिसमें चेयरमैनशिप दी गई है नित्यानंद जी राय को, ठीक है, इसमें चेयरमैन को बनाया गया है, नाम याद रखिएगा। मार्ग फुल फॉर्म बहुत ही इंपॉर्टेंट है, mentorship advisory assistant resilience and growth, एक प्लेटफॉर्म है ये, will be launch by commerce and industry Piyush Goyal, ये लॉन्च होने वाला है फ्यूचर में, ठीक है। तो इसका आप लोग फुल फॉर्म खाली याद रखिए कि ये कौन लॉन्च, किसने कौन लॉन्च करने वाला है और इसका फुल फॉर्म क्या है, ठीक है। नेक्स्ट हमारा under its campaign for Nirogi Rajasthan, Rajasthan chief minister Ashok Gehlot has implemented the policy for blindness control with the objective of right to sight, ठीक है। With this Rajasthan has become the first state to have such a policy. ये, ये पॉलिसी ऐसा निकालने वाली ये पहली स्टेट है, ठीक है, क्या राइट टू साइट का, ठीक है, मतलब हाँ यस, निरोगी राजस्थान आप लोग देख सकते हैं। तो क्वेश्चन आ सकता है कि निरोगी राजस्थान किस, किस बेस, किस बेसिस पे बनाई गई है स्कीम, कैंपेन किस लिए खर्च किया गया, तो राइट टू साइट के लिए, ठीक है, विजन के लिए। Ministry of Minority Affairs has discontinued the scheme of interest published subsidy on education loans for overseas students for students belonging to minority communities, ठीक है। पढ़ो प्रदेश का स्कीम का नाम था जिसमें अभी अब आई थिंक हाँ यस सब्सिडी नहीं मिलेगा एजुकेशन लोन्स के लिए ओवरसीज स्टूडेंट्स को, ठीक है, जो माइनॉरिटी कम्युनिटीज़ में बिलोंग करते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। तो ये हमारा ये भी टॉपिक ख़त्म होता है यहाँ।
ठीक है फ्रेंड्स, तो हमारा ये टॉपिक भी खत्म होता है। हम लोग नेक्स्ट टॉपिक जो देखने वाला है वो हमारा awards का सेक्शन होने वाला है, ठीक है। Awards हम लोग इसमें मैंने बहुत सारे awards कवर किए हैं, इसमें से क्वेश्चन ज़्यादातर आजकल पूछे जा रहे हैं awards में, तो सारे awards कवर है रिसेंटली जितने भी हुए हैं थ्री मंथ्स के अंदर, तो हम लोग ये करके सब देखते हैं, ठीक है। सबसे पहले हमारा है ऑस्कर awards. इसमें आप लोगों को पता होगा नाटू नाटू सॉन्ग को हमारा अवार्ड मिला है, जो कि मैं मेंशन किया है यहाँ पे। Oscar awards best original song के लिए, ठीक है, नाटू नाटू ट्रिपल आर का। डायरेक्टर का नाम याद रखिएगा, ठीक है। एक्टर आपको बताइए राम और अपने वो, ठीक है। दूसरा हमारा है, हाँ स्टार्टिंग से हम लोग देखते हैं ऑस्कर awards बेस्ट पिक्चर का याद रखिएगा किसको मिला, तो everything everywhere all at once, ठीक है। ऑस्कर बेस्ट एक्ट्रेस अवार्ड, इसी पिक्चर में एक्ट्रेस बेस्ट अवार्ड भी इसी पिक्चर की एक्ट्रेस को मिला है, जिसका नाम क्या है, मिचेल यू यूए, ठीक है, Michelle Yeoh. Okay, best actor का मिला है ब्रेंडन फ्रेशर को, the well के, the well पीछे मूवी का नाम है, उसमें ब्रेंडन फास्टर ने काम किया है, उसकी, उसकी वजह से उनको बेस्ट एक्टर का अवार्ड मिला है ऑस्कर में। बेस्ट डायरेक्टर किसको मिला है, Daniel Kwan and Daniel Scheinert, everything everywhere all at once, ठीक है। ये मूवी बहुत ही अच्छी मूवी है, बहुत ही फेमस मूवी है आई थिंक, इसलिए इनमें से awards बहुत सारे बहुत लोगों को मिला है इसमें से। नेक्स्ट हमारा जो है Oscar awards best film editing का, ये भी याद देखिए, वही है, मतलब मोस्ट ऑफ इट यही फिल्म वाले रिलेटेड सारे awards मिले हैं, तो भी बेस्ट awards हैं ऑस्कर्स में, ठीक है। ये याद रखिएगा everything everywhere all at once वाला, और ये ऑस्कर awards याद रखिएगा, ठीक है। बेस्ट डॉक्यूमेंट्री शॉर्ट फिल्म भी देख लीजिए अपने, शायद elephant whispers by Kartikeya Gonsalves, ठीक है, and Guneet Monga. Okay, next awards हमारा है, अदर awards में हम लोग देखते हैं जो भी हमारे स्टेट्स में मिले गए हैं वो, ठीक है। पहला अवार्ड है मीराबाई चानू को मिला है, one BBC Indian sports women of the year for 2022, मतलब ये 22 है बट मिला है अभी January February में, ठीक है, ईयर एंड में मिलता है, आपको पता होगा। तो मीराबाई चानू को मिला है और BBC Indian sports women of the year, ठीक है। Table tennis player Bhavani Patel BBC para sports women, ये पैरा के लिए इनको मिला है, ठीक है, कंफ्यूज मत होना, ऑप्शन में दोनों आ सकता है। तो भवीना, भवीना पटेल पैरा के लिए मिला है उनको, पैरा स्पोर्ट्स वुमेन, और मीराबाई चानू को, अ, इंडियन स्पोर्ट्स वुमेन के लिए, ठीक है। Former captain Indian women's hockey team Pritam Suwach Siwach as was conferred with the in, uh, BBC Lifetime Achievement Award for her contribution to Indian sports and for inspiring generation of players, ठीक है। Siwach was the first woman hockey coach to give the Dronacharya Award. ये मतलब पहली वुमेन थी हॉकी कोच जिन्हें द्रोणाचार्य अवार्ड मिला था, बट रिसेंटली अभी क्या मिला है वो ध्यान दीजिए।
यस, इनको BBC life time achievement award मिला है, ठीक है। Former boxer Nitun Nitu Ghanghas was chosen the BBC emerging player of the year, ये भी इंपॉर्टेंट है। Women's lawn lawn bowls team of Lovely Chaubey, Rupa Rani Tirkey Tirkey Pani and Nayan Monika Saika, जिन्होंने गोल्ड जीता है two thousand twenty two Commonwealth Games में, और जिन्हें दिया गया है इसके वजह से जो अवार्ड जीता था गोल्ड, इसके वजह से दिया गया है BBC change maker of the year award, ठीक है, याद रखिएगा दोस्तों, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Indian grand master D Gukesh has been honoured with player of the year award by Asian Chess Federation, ठीक है। Indian top triple jumper Aishwarya Babu has been banned by National Anti Doping Agency NADA disciplinary panel for four years for using a prohibited anabolic steroid, ठीक है। कुछ इन्होंने केमिकल यूज़ किया था कुछ, इसकी वजह से इनको नेशनल एंटी डोपिंग एजेंसी ने बैन किया है चार साल के लिए, ठीक है। कौन था ये, याद रखिएगा, triple India top triple jumper, okay, Aishwarya Babu. Next है हमारा Tamil Nadu Jeswin Aldrin broke the national record in the men's long jump in the second A F A F I national jumps corporation, ठीक है। रिसेंटली इन्होंने रिकॉर्ड तोड़ा है अभी तमिलनाडु के जेसविन एल्ड्रिन ने, ठीक है, लॉन्ग जंप में। कर्नाटका एंडेड देयर 54, ये इंपॉर्टेंट न्यूज़ है। संतोष ट्रॉफी होता है फुटबॉल का, जो कि कर्नाटका ने जीता है अभी 54 साल बाद जीता है, ठीक है। कितने से, किसको आ रहा है, मेघालय को थ्री टू से आ रहा है फाइनल में, ठीक है। स्टेडियम कौन सा था, किंग फहद इंटरनेशनल स्टेडियम, जो कि है सऊदी अरेबिया में, ठीक है। मैक्स वर्स्टैपेन, पता ही होगा आपको, फार्मूला फार्मूला वन ये सब के जो हमारे मास्टर लोग हैं, ये लोग विनर्स हैं। तो Max Verstappen won the season opening Bahrain Bahrain Grand Prix कह सकते हैं आप लोग इसे, ठीक है। बहरीन ग्रैंड प्रिक्स कौन जीता है, मैक्स वर्स्टैपेन। गायनिया इन्फेंटिनो, ये इंपॉर्टेंट है, फीफा के प्रेसिडेंट 2027 तक यानी 2027 तक कौन है, गायनी इन्फांटिनो, बहुत इंपॉर्टेंट न्यूज़ है दोस्तों, ठीक है। रिसेंटली अभी टिम पेन हमारे जो ऑस्ट्रेलिया के टेस्ट क्रिकेट के कोच थे, वो उन्होंने रिटायरमेंट अनाउंस किया क्रिकेट से, बहुत जल्दी अनाउंस कर दिया, बट ठीक है कोई बात नहीं। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। Rani Rampa Rampal, a prominent player of the Indian hockey team, has achieved significant milestone as first woman in the sports to have stadium name after her. ये बहुत ही इंपॉर्टेंट न्यूज़ है, बहुत ही इजी है और इम्पोर्टेंट न्यूज़ है, क्योंकि क्या है कि रानी रामपाल आपको याद रहेगा, इन्हीं के नाम से स्टेडियम और हॉकी स्टेडियम को नाम दिया गया है, ठीक है, रानी गर्ल्स हॉकी टर्फ, ठीक है।
और जो कि पहले क्या नाम था, M C F Rae Bareli stadium नाम था, उसको चेंज करके रानी गर्ल्स हॉकी टर्फ, ठीक है। At Saudi Arabia, Saudi Arabia Grand Prix Formula One race में Sergio Perez displayed a dominant performance and earned his first win. पहली बार पेरेस, सर्गियो पेरेस, पेरेस जीते हैं, ठीक है, ग्रैंड प्रिक्स कोई भी याद रखिएगा। अभी साकिब अल हसन सरपास टिम साउथी का रिकॉर्ड इन्होंने तोड़ दिया, leading wicket taker T twenty cricket में during the second T twenty match against Ireland in Chattogram. Series second अभी जो रिसेंट सीरीज चल रही थी आयरलैंड और बांग्लादेश की, इन्होंने अभी साकिब अल हसन ने रिकॉर्ड उसी सीरीज़ के दौरान तोड़ा है साउदी का, highest wicket taker T twenty cricket में। ओके, नेक्स्ट है हमारा Vedanta Hindustan Zinc Limited has signed a MOU with Rajasthan Cricket Association to build world third largest cricket stadium in Kronj. ठीक है फ्रेंड्स, तो वीडियो ना लंबा हो इसलिए हम लोग क्या करते हैं कि यहाँ से जो हमारा बाकी है वो हम लोग नेक्स्ट वीडियो में कवर कर लेंगे, और बाकी के जो टॉपिक्स हमारे रह गए हैं उसको भी हम लोग कवर कर लेंगे। ठीक है, जैसे कि हमारा टॉपिक्स के एक बार मैं आपको ओवरऑल दिखा देता हूँ कौन कौन से टॉपिक्स हैं हमारे। ये हो गया हमारा awards का। इसके बाद हम लोग देखने वाले awards में भी हमारा पद्मा awards भी कवर है, आईसीसी एनुअल awards भी कवर है, ठीक है, ऑस्ट्रेलियन ओपन ये सब कवर है। रैंक एंड रिपोर्ट्स बहुत ही इंपॉर्टेंट आजकल पूछा जाता है कि इंडिया की रैंकिंग क्या है, कौन सी कंट्री उसमें आगे है, ठीक है, ये भी कवर करेंगे हम लोग नेक्स्ट वीडियो में। बुक्स एंड ऑथर, कौन कौन सा ऑथर इंपॉर्टेंट अभी लास्ट थ्री मंथ में, और साइंस एंड टेक्नोलॉजी का टॉपिक, ठीक है, साइंस एंड टेक्नोलॉजी भी पूछा जाता है क्योंकि NPCIL का एग्ज़ाम है, और या इसलिए क्योंकि ये टेक्नोलॉजी रिलेटेड क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, तो ये मैंने न्यूज़ इन सारे जो भी इम्पोर्टेंट थे वो इंक्लूड किए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो उसको हम लोग नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं, जो कि हमारा स्पोर्ट्स का आधा रह गया और ये बाकी के टॉपिक जो मैंने अभी मेंशन किए हैं। ठीक है फ्रेंड्स, तो मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में, ठीक है, तब तक के लिए गुड बाय।